हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से ट्वेल्थ क्लास का जो रिज़ल्ट है वो कब डिक्लेयर किया जाएगा, तो आज की इस वीडियो में हम आपको उसके बारे में जो अपडेट है वो देने वाले हैं। तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो थ्योरी के एग्ज़ाम है वो लगभग ख़त्म हो चुके हैं और इनकी जो मार्किंग है वो भी लगभग ख़त्म हो चुकी है। तो एक दो सब्जेक्ट रह चुके हैं, उनके भी जो मार्क्स के अपलोड हैं या जो मार्क्स अपलोड किए जाने हैं वो हो जाएंगे। तो अब आपके जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम हैं वो शुरू हो चुके हैं। तो पाँच अप्रैल से जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम है वो शुरू हो चुके हैं। तो ये जो एग्ज़ाम है वो चलेंगे आपके सताईस अप्रैल तक। तो जो भी प्रैक्टिकल होंगे आपके आर्ट्स के, कॉमर्स के, मेडिकल, नॉन मेडिकल, जो भी यानी कि आपके प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हैं, जितने भी आपके प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के एग्ज़ाम होंगे उनके जो नंबर है वो सताईस अप्रैल तक अपलोड किए जाने हैं स्कूल की तरफ से। तो जैसे ही सताईस अप्रैल को आपके जो मार्क्स है वो अपलोड हो जाएंगे, थ्योरी के मार्क्स पहले ही अपलोड हो जाएंगे, तो दोनों के जो मार्क्स है उनको ऐड किया जाएगा। इसके अलावा जो सीसी के नंबर हैं वो पहले ही स्कूल की तरफ से अपलोड कर दिए गए हैं। तो थ्योरी, प्रैक्टिकल और सीसी के नंबर जो हैं उनको कंबाइन करके आपका जो रिज़ल्ट है वो तैयार कर दिया जाएगा। तो सताईस अप्रैल के बाद आपके रिज़ल्ट का जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। तो लगभग दस या पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपका जो रिज़ल्ट है वो बाद में तैयार कर दिया जाएगा। तो इसलिए आपका जो रिज़ल्ट है वो मई के फर्स्ट वीक तक आ सकता है। तो लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूं तो लास्ट ईयर भी आपका जो ट्वेल्थ क्लास का जो रिज़ल्ट था वो दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर ही डिक्लेयर कर दिया गया था, जबकि टेंथ की जो एग्ज़ाम है वो पहले ख़त्म हुए थे और ट्वेल्थ के बाद में ख़त्म हुए थे। बट ट्वेल्थ क्लास का जो रिज़ल्ट है वो पहले डिक्लेयर कर दिया गया था। दो दिन पहले टेंथ क्लास से उनका जो ट्वेल्थ क्लास का जो रिज़ल्ट है वो अब डिक्लेयर कर दिया गया था। तो डिपार्टमेंट की तरफ से जो दो सालों में काफ़ी जो हाईटेक सिस्टम जो है वो कर दिया गया है कि यानी कि जब आपकी जो थ्योरी के एग्ज़ाम होते हैं उसके साथ ही उनकी जो मार्किंग है वो करवा ली जाती है और उसके साथ साथ ही जो आपके मार्क्स हैं थ्योरी के वो टीचर्स की तरफ से अपलोड करवा लिए जाते हैं, उसका जो रिकॉर्ड है वो कर रख लिया जाता है। उसके बाद आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होते हैं तो वो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने के साथ ही उनके जो प्रैक्टिकल के नंबर हैं वो भी अपलोड करवा लिए जाते हैं। और अगर मैं सी सी ई की बात करूं तो वो पहले ही डिपार्टमेंट की तरफ से अपलोड करवा लिए जाते हैं। तो तीनों के नंबर को कंबाइन करके आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो तैयार कर लिया जाता है। तो इसलिए बहुत कम समय में आपका जो रिजल्ट है वो तैयार कर लिया जाता है एजुकेशन बोर्ड की तरफ से। तो डिपार्टमेंट की तरफ से दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो यानी कि मई के फर्स्ट वीक में, यानी कि दस तारीख तक या दस तारीख से पहले पहले आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो सकता है। बाकी रिजल्ट के बारे में जो भी हमें अपडेशन पता चलेगी हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। डिपार्टमेंट की तरफ से पब्लिक नोटिस स्पेशल जारी किया जाता है जिसमें स्पेशल डेट जो है वो मेंशन की जाती है कि आपका जो रिजल्ट है वो कब डिक्लेयर किया जाएगा। इसके अलावा इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर भी एक लिंक प्रोवाइड कर दिया है, वहाँ पर आप अपना जो खुद को रजिस्टर कर सकते हैं, जिससे कि जब रिज़ल्ट आएगा तो आपको जो नोटिफिकेशन है वो आपके मोबाइल नंबर पे भी आ जाएगा। बाकी जो भी अपडेट्स आएंगी वो हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे जैसे ही कोई अपडेट आएगी वो आपके पास पहुंच जाएगी। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। जल्दी मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।